बार दोस्तों, हवे आपने पाठने समझिये। हजारों वर्ष पहलानी आवाज छे। ए समय बाड़को आश्रम मा बनवा जता। आश्रम घरनी पासे न होई। बाड़क सातेक वरश्नों थाई, इटले एने उपनेन संसकार करवा मा आवता। पची ए बटुक कहवातो, ए दूर आश्रम मा बनवा जतो, आश्रम मा बार एक वर्ष सुधी बनवानू रहतू, बनतर पुरु थया पचीज, गेर पाचा आववानू, दिवाडी के उनाड़ानी रजाओ न हती। गाम थी दूर वनमा आश्रम होई, गुरु अने विद्यार्थी साथेज रहे। आश्रमना जीवनमा खुबज शिस्त रहती। बनवानी साथे दरेक ने काम पण करवानू रहतू। गुरु जी जे कहे ते काम। वहली सवारे उठी, नाही, दोई, सव गुरु जी पासे पहुँची जता। प्रार्थना संध्यावंदन थाए, इटले गुरु जी सवने काम वहँची देता। सवारनू काम करी सव बनवा बैसता। बनवा बैस्वानू कोई घटादार रुक्ष्नी छाया नीचे। वडलो होई, कि आमबो होई, कि पीपडो होई। एने फरते बटो कोई जाते बनावेल सरस ओटलो होई। गुरु जी ओटला पर बैसीने सवने बढ़ावे। सव गुरु जीनी वातने ध्यान्ती सांबडे। मगजमा उतारे। न समझाय तो प्रश्न पुछे। गुरु जी सवना प्रश्नोना जवाब आपे। बोजन पोत पोताने सौंपल काम मा लागी जता। काम पतावी सांज पहला आश्रम मा आवी नाही दोई संत्यावंदन अने प्रार्थना था ता। गुरु जी प्रार्थना बाद उपदेश आपे। कथा वार्था कहे। सव बटु को बोजन करी समयसर उंगी जाई। आश्रम मा वेद वेदांगोनु अध्ययन थतु। अश्वविद्या, शस्त्र विद्या, आयुर्वेद इवा विवीद शास्त्रोनु अध्ययन थतु। आ आश्रमना जीवनमा मात्र बनवानुज नहीं, पन साथे खुप काम करवानु रहतु। आश्रममा दरेक जन काम करे। गुरुजी पन काम करे औने शिश्यो पन काम करे। जीवनमा उप्योगी एवा काम शिखवंमा आवता। कोई खेतरमा काम करे, कोई रसोडे काम करे, कोई व्रुक्षो उचेरवानु काम करे, कोई दाब कापी लावी एमा थी आसन बनावता शिखे। दाब कापवा मा कुशड थवु पड़तु। कारजी न राखे तो ए दाब आंगलियों मा चीरा पाड़े। कोई पांदड़ाना पत्राडा अने पड़िया बनावे। कोई सुतर कांते, कापड वनता शिखे। कुवा माथी पाणी काडता शिखे। काम करता करता वस्तु अनी जानकारी मड़े। अने काम मा कुशड पन थवाई। एक काम शिखी लेवाई। इटले बीजु शिखवा मड़े। आश्रम जिवननु सुत्र हतु। काम करता जाओ अने काम शिखता जाओ। विश्वा मित्रमुनी नो आवोज एक आश्रम हतो। विश्वा मित्रमुनी खुब गिणानी हता। एमने त्या शिख्यो पन तेजस्वी आवता। त्या वारोणी नामनो शिख्य हतो। बणवामा खुबज होशियार। सवारे शिखवाडियु होई ते सांचुदी मातो एने याद रही जतू। कारण के आखो दिवस ए मनमा एनूज रटन अने विचार कर्या करतो। गुरुजी ने ए जाज जातना प्रश्णों पूछतो। गुरुजी एनी शंकाओनू निराकरण करता। गुरुजी ने पण एक गमतो। वारुणी ने अध्ययन खुब गमतू। पण काम करवामा एने मज़ा न आवती। काम करती वखते ए बणवाना विचार करतो। काम बाजुए रही जतू। सांज पड़े सव शिश्यो काम व्यवस्थित पतावी पाचा फर्या होय। पण वारुणी मोडोच पड़े। एनू काम पण अधुरू ने अव्यवस्थित रहतू। एने हवे काम करवानो कंटालोज अव्वा मांड़ो हतो। एने थतू। क्यारेक बिजा शिश्यो आगळ ते आवो बोली जतो। गुरुजी ने काने आ वात पहुँची हती। पण तेओ तक मड़े तेनी राह जोता हता। इदिवसे वारुणी ने कुवा पर रेंट चलावानू काम सौंप्यो हतू। गुरुजी पोते अन्या शिश्यो साथे खेतर मां काम करता हता। वारुणी ना मन मां सवारे गुरुजी ये शिखवेलू चाल्या करतू हतू। यगनों वडे देवनी आरादना करवी एह आपनों पहलो दर्मा छे। पच्छी गुरुजी ये शू कहिवातू। आम विचार करता करता वारुणी ना हाथपक चाल्ता अठकी गया। रेंट फर्तो बंद थाई गयो। एना घडा मां पाणी आवतू बंद थाई गयू। थाडा मां पाणी रेडातू अठकी गयू। त्यांती दोर्यामा अने दोर्यामा थी केतर मां जतो पाणी पन बंद थाई गयू। खेतर ना काम मां विलंब थाई। बदाने कारणीनी खबर हती। वारुणीने जे काम सौपाई तेमां अवूज थाई। गुरुजी ने थाईू के आसारी तक छे। तियो खेतर मा थी कुवा तरफ आव्या। एमने जोयू कि वारूनी रेंट पर बैठेल छे। पन रेंट चालतो नथी। एनो द्यान क्याक बीजेज छे। गुरु जी ये पूछियू। वारूनी एकदम चौकी गयो। एने गुरु जी ने वंदन करया अने पोतानी स्थिती छावर वा मांडियो। एतो हूँ जरा तमे बनावेला रूचा याद करतो हतो। एटले रेंट जरा अटकी गयो। जूओ आप भरीती चाले। रूकाई जा, आ रेंट, कुवा, थाडू, बराबर जुईले। रेंटना गडा किवी दीते गोटफाया चे। जोया गुरु देव। ए गडा उंधा चत्ता थाई, तो शूँ थाई। कुवा माती पाणी निकडे नहीं गुरु जी। आ रेंट उची मेहन ते कुवा माती पाणी बहार काडे चे। आ रेंट, थाडू, दोर्यो, अने नीक नी व्यवस्ता शुदी कडेनार व्यक्ती गडानी के अग्णानी? ग्णानीच के हवाई, गुरु देव? अग्णान पोती माती नती मड़तू, बणवाती नती आवतू, काम करता करता सुझे चे। काम करता करता जने बुद्धी लडावी, अने रेंट बनाव्यो, एपण ग्णानीच चे। ओते बुद्धी पुर्वक काम कर्यू, कुशरता दाख्वी अने बीजाओने पण मदत करी। जे काम थी ग्णान वदे एपण विद्यात चे, एपण एक प्रकार्नो यग्णत चे वत्स। बस, गुरुजी आ यग्णे इटले शू, एनो जहूं विचार करतो हतो, हवे मने समझाय। हजू गणू बाकी चे, सांजे संध्यावंदन वखते, एनी बात करी शू। एम कही, गुरुजी खेतर तरफ चाल्या गया। वारुणी ना हाथपग साथे एनो मन पन जोड़ाय। एने बमना जोरे काम कर्यू। हाथपग जरा दुखता हता, पन मन मा गणो उत्सा हतो। सांजे गुरुजी ये शरुवात करी। तमने खबर चे के कुवा मा थी रेंट वड़े पाणी थाड़ा मा ने पची दोर्या थकी खेतर मा पहुचे चे। पन तमने खबर चे के कुवा मा पाणी क्या थी आवे चे। बद्धा शिश्यो एक बिजानी सामे जोता हता। गुरुजी ये कहिू। सूर्याना किरणोथी पाणी गरम थाई, एमाथी वराड बनी वादला बंदाई, अने वर्साद रूपे ए पाणी पाचु समुद्रमा जाई, पन किटलुक पाणी जमिनमा उत्री जाई छे, शोशाई छे, दर्तीना पेटाड मां उंडे गणा सरो वरो छे, एमा ए पाणी भ प्रजापती भगवाने प्रुथ्वी बनावी, एने समुद्र पन बनावयो, अने एने ज मानस ने पन घड़्यो, प्रुथ्वी परना दरेक ने हवा, पाणी ने खोराक मडे, इवी रचना करी, इप्रजापती भगवाननों यग्य करवो, इटले ज अन्न पैदा करवो, एटले गुरुजी सारू अने बुद्धिपूर्वक काम करता सिखू, एपण विद्ध्या सिख्वा बराबर छे, है मज ने हावच, एकलू बणुमू जीवनमा काम न लागे, जीवा माटे जीवनने उप्योगी विद्ध्या बण शिख्वी पड़े, एक काम मन अने बुद्धिपूर्वक करवाथी ज आवड़े छे, काम करता करता बणुमू इसाची विद्ध्या छे